हलो फ्रेंट्स आज के वीडियो में हम लोग टॉप 5 डिविडिन पेइंग स्टाक्स के बारे में देखेंगे अगर आप नहीं हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरे वीडियो को लाइक कीजिए यह वीडियो एंड तक देखें तभी आपको पता चलेगा की कौन से हाई पेइंग डिविडियन श्टाक्स है चलो फ्रेंट्स देखते हैं पहला स्टाक है इंडियन आईल कार्परेशन यह स्टाक का मार्केट कैप है 98,707 क्रोर्स स्टाक का पीए है 7.73% करण्ट प्राइस है 69.9 और इसका मुख वैल्यो है 90.2 दिविडेंट यिल्ड है 12% अगर हम लोग इसका रिजर्स देखते हैं सेप्टम्बर में इसका रिजर्स है 6,234 क्रोर्स प्रॉफिट दिया था 2021 में लेकिन अब भी 910 क्रोर्स लॉस्ट दे रहा है सेकंड की स्टाक को देखते है R.E.C. लिमिटेड इस स्टाक का मार्केट कैप है 26,227 का स्टाक का P.E. है 2.56 करन्ट प्राइस है 99.6 और इसका बुक्वेल्यू है 202 डिविडेंट इल्ड है 11.5% अब इसका रिजर्स देखते हैं सेप्टमबर 2021 में प्राफिट था 2.692 क्रोड इसका प्राफिट है 2.732 सो प्राफिट बढ़ रहे हैं प्राइस टाक है PFC Limited मार्केट के अप है 33,014 और करन्ट प्राइस है 125 रुपीज इस्टा का बुक्वेल्यू है 290 रुपीज डिविडेंट इल्ड है 9.6% अब इसका रिजर्स देखते हैं सेप्टमबर में 2021 में प्राफिट था 5.023 अगला स्टाक है इस स्टाक आज 5% आप हुआ है इस स्टाक का अप है 10,180 रुपीज और स्टाक का पी है 55.82 रुपीज है 50.8 इसका बुक्वेल्यू है 72.3 इसका प्रिजर्स देखते है सप्टमबर 2021 में प्राफिट था 370 क्रोस सप्टमबर 2022 में प्राफिट है 396 तो प्राफिट रहे है अगला स्टाक है अगला स्टाक का प्राफिट का प्राफिट है 817 क्रोस और स्टाक का प्राफिट है 7.72 कर्ण्ट प्राफिट है 368 वैल्वेट है 486 अभी इसका दिव्यूल्ट है 8.15% सप्टमबर 2021 में प्राफिट था 27 क्रोस अभी सप्टमबर 2022 में प्राफिट है 55 क्रोस अगला स्टाक प्राफिट बन रहे हैं अगला स्टाक है NMTC इस स्टाक का मार्केट क्या है 34,684 प्रोस स्टाक का P.E. है 5.57 करेंट प्राइस में 118 प्रोस और स्टाक का बॉक वैल्यू है 69.1 इविडेंट इल्ट है 12.4 परसंट सब्टमबर 2021 में आफिस था 2342 प्रोस अभी सब्टमबर 2022 में आफिस है 289 प्रोस तो प्रोस के वे रहे हैं आप तो कॉशिस रहना है इस टाप में तो फ्रेंट अगर आपको मेरा वीडियो पासर लागा थे तो लाइक पीजे और शेयर पीजे थेक्टियो फ्रेंट्स